एक शांथ जील के पास एक शांथ गाव में, चार कटर दोस्त, साई, राम, सैम और सुनी था, स्कूल और खेलने की रोजाना की आत्तों को साजा करते थे। उनका पसंदीदा वक्त, जील के किनारे पर पत्थरों को उचालना और छुट्टियों में नाव चलाना। वे एक दिन, वे नाव में जाने का निर्ने लिया, उनका आनंद साई के नाव से अप्रत्याशित गिर गया जब उन्होंने नदी में गिर गये। गाव के लोगों ने साई की खोज की, लेकिन रात होते होते भी साई गायब रह गये। सभी को अगले सुबह साई को खोजने के निर्धारित राम, सैम और सुनीथा नदी के किनारे की खोज में जुटे। उन्होंने हर जगह खोजी, आखिरकार एक चुपा हुआ गुफा में सुरक्षित साई को खोज लिया। साई उन्हें देखकर बहुत खुश महसूस किया, उसने खुशी के साथ महसूस किया, कुछ समय बाद वे सभी गाव जाने का निर्ने लिया। उन्होंने साथ मिलकर गाव की ओर बढ़ा, राहत के साथ वे पुनह एक साथ हो गए और गाव में खुशी का वातावर्ण फैला। सारे गाव वाले साई को देखकर बहुत खुश थे और हर कोई उनकी मित्रता पर गर्व महसूस करता था। उनका बंधन कभी भी तेज हो गया, उन्हें पता था कि एक साथ वे किसी भी चुनौती को जीत सकते हैं जो जीवन उनकी ओर फैंकता है।